बॉलिवुड की हर खबर के लिए फ्रस कीजिए बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाट्सअप बॉलिवुड के साथ हेलो फ्रेंस वेलकम टू वाट्सअप बॉलिवुड बॉलिवुड के पॉपुलर आक्टर संजदत ने कैंसर से लडाई जीत ली है दिवाली से पहले संजदत ठीक हो गए है और ये खबर सुनके उनके फैंस में खुशी की एक लहर सी दोड़ गई है संजदत ने अपने फैंस के साथ ये खबर ट्वीट करके दी उन्होंने ट्वीट में अपने फैमिली, दोस्तों और फैंस का शुक्रिया आदा किया है कि इश्वर सबसे कठिन लडाई यां सबसे मजबूत लडाकों को देता है और आज अपने बेटे के बड़े पर मैं खुश हूँ इस लडाई से जीत कर बाहर आने के लिए और उन्हें सर्वस्रेष्ट गिफ्ट देने योग्य बनने के लिए जो है मेरे परिवार की सेहत और उनकी सम्रिधी संजदत ने आगे लिखा ये संभव नहीं हो पाता आप सबकी तरफ से मिलने वाले सपोर्ट के बिना मैं पूरी तरह से एहसान मंद हूँ अपने परिवार, दोस्तों और अपने उन सभी फैंस का जो मेरे साथ खड़े रहे और इस आज माने वाले वक्त में मेरे साथ मेरी ताकत बनकर खड़े रहे शुक्रिया, इस प्यार, दया और असीम आशिरवात के लिए जो आप मुझे देते रहे संजदत ने लिखा मैं खास तोर पर डॉक्टर सिवानती और उनकी टीम का शुक्र गुजार हूँ नरसें और कोगिला बेन हॉस्पिटल के बाकी मेरिकल स्टाफ जिनोंने बीते कुछ हफते में मेरी बहुत अच्छे से देख रहे की विनम्र और आभारी हूँ संजदत ने लिखा कि इस खबर को शेर करते हुए मेरा हिर्दय आभार से भड़ गया है हाँ जोड़ कर शुक्रियादा करता हूँ आप सभी का आपको बता दे संजदत को लंग कैंसर हुआ था बॉलव डाक्टर संजदत को फेफडो का कैंसर हुआ था उन्हें सांस लेने में तकलीफ होने पर मुंबई के लीलावती हॉस्पिटल में अड्मिट किया गया जहां उन्हें लंग कैंसर डाइगनॉस हुआ था कयासों की बीच उन्होंने 11 अगस्त को खुट पीट करके अपने मेडिकल कंडिशन के बारे में बताया था और कहा था कि इलाज के लिए वो बॉलिवुट से कुछ वक्त का ब्रेक ले रहे हैं वेल संजदत के तब्यट ठीक हो जाने के बाद फैंस के लिए ये खबर बेहदी खुश कर देने वाली है और साथी साथ संजदत के अगले आने वाली कुछ फिल्मों को ले कर भी फैंस काफी एकसाइटिड हैं बात करें संजदत के आने वाली फिल्मों की तो जल्दी वो KGF Chapter 2 में नजर आने वाले हैं इसके अलावा संजदत के पास कई सारे बॉलिवूड प्रोजेक्स भी हैं क्या आप संजदत को दोबारा फिल्मों में देखने के लिए एक्साइटिर हैं कमेंज की जरीए हमें बताईए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहे वाट्स अप बॉलिवूड